हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing great. आज हम लोग बिहार स्टेट के class 9-10 के SST के PYQ को डिस्कस करेंगे और ये पेपर हुआ था एटीन्थ ऑफ सितंबर को, जिसमें पहला है हल्के और तेज चलने वाले जहाज कैरावल को किसने बनाया था? तो ये बनाया गया था पुर्तगालियों के द्वारा। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब होती है? ये होती है 1600 में। तो भारत में अंग्रेजों का आगमन जो होता है वो डचों को के बाद होता है, यानी कि भारत में जो अंग्रेज आते हैं वो पहले पहले डच आते हैं एंड then अंग्रेज आते हैं। यदि हम भारत में बात करें तो भारत में सबसे पहले आते हैं पुर्तगीज़, फिर उसके बाद आते हैं डच, फिर आते हैं अंग्रेज मतलब कि इंग्लिश, फिर आते हैं डेनिश एंड then सबसे लास्ट में आते हैं कौन से? फ्रांस। तो सबसे पहले आते हैं पुर्तगीज़ और सबसे लास्ट में जाते भी पुर्तगीज़ हैं। तो इसका याद रख सकते हैं PDEDF। तो भारत में अंग्रेजों का आगमन डचों के बाद होता है, लेकिन जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना है ये डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले होती है, यानी कि अंग्रेज आते बाद में है लेकिन इन्होंने भारत में अपनी कंपनी डचों से पहले स्थापित करी थी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो जाती है 1599 में, जिसे इंग्लैंड की महारानी कौन होती हैं? एलिजाबेथ प्रथम। इन्होंने थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1600 में एक आज्ञा पत्र के द्वारा इसे 15 वर्षों के लिए, कितने? 15 वर्षों के लिए जो पूर्वी देश होते हैं इनके साथ व्यापार करने का अधिकार प्रदान किया था। नेक्स्ट है उत्तम आशा अंतरीप की खोज किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी बार्थोलोमियो डियाज के द्वारा। तो उत्तम आशा अंतरीप जिसे केप ऑफ गुड होप भी कहते हैं, इसकी खोज 1488 में बार्थोलोमो डियाज जो कि पुर्तगाल का होता है इसके द्वारा की जाती है। और पुर्तगीज इसी मार्ग से होते हुए भारत आए थे और उस समय भारत यूरोप में मसालों का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत रहा है। सबसे पहले कॉमन सेंस की रचना किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है थॉमस पेन के द्वारा। थॉमस पेन ये कौन थे? तो ये इंग्लैंड के राजनीतिक कार्यकर्ता, दार्शनिक और राजनीतिक सिद्धांतकार थे। इन्होंने कॉमन सेंस और अमेरिकन क्राइसिस नामक पुस्तक की रचना करी है। इनके विचार मानव अधिकारों के प्रबुद्धता युग के आदर्शों को दर्शाते हैं और इनके विचारों ने अमेरिकी क्रांति को भी प्रभावित किया था। नेक्स्ट है अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि कौन सी थी? तो ये थी गणतंत्रात्मक व्यवस्था का पहला प्रयोग करना। तो अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि होती है गणतंत्रात्मक व्यवस्था का पहला प्रयोग। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम 1776 में होता है और इसने अमेरिका के मूलभूत राजनीतिक ढांचे को बदल दिया था। अमेरिका इसके बाद एक गणराज्य घोषित होता है और अमेरिका में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था स्थापित की जाती है। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति कब होती है? ये होती है 1688 में। और इस गौरवपूर्ण क्रांति को रक्तहीन क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यह शांतिपूर्वक संपन्न हुई थी। जो इंग्लैंड का राजा है ये राजा बदला जाता है और इंग्लैंड की शासन व्यवस्था बदली, लेकिन कहीं भी खून का कतरा भी नहीं गिरा।
और इंग्लैंड के राजा जेम्स द्वितीय के द्वारा संसदीय संप्रभुता को चुनौती के देने के फलस्वरूप इंग्लैंड में होती कब है? 1688 में क्रांति होती है। नेक्स्ट है, जनजातियों की सबसे ज़्यादा आबादी कहाँ है? तो यह है अफ्रीका में। और अफ्रीका को जनजाति महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ की प्रमुख जनजातियों में बात करें तो इसमें आता है कंजर, डोगोन, योरुबा, मबेग। नेक्स्ट है, पहले संथाली कौन थे जिन्होंने अंग्रेजों पर हथियार उठाया था? तो ये हो जाएंगे तिलक मांझी। तिलक मांझी का जन्म 1750 को होता है। तिलक मांझी ये संस्था संथालों के लिए अंग्रेजों की अंग्रेजों से लड़ाई लड़ने में कभी पीछे नहीं रहे। संथाल की बात करें तो ये संथाल जो जनजाति है, यहाँ के लोग राजमहल की पहाड़ियों के जंगलों में जीवन यापन करते थे। और जब अंग्रेजों ने उन्हें हस्तगत करना चाहा तो जो तिलक मांझी है इनके नेतृत्व में विद्रोह किया गया था, संथाल विद्रोह। नेक्स्ट है, चुआर विद्रोह कब होता है? ये होता है 1771 में। चुआर विद्रोह की शुरुआत होती है 1771 में और 1774 में धल भूम के राजा जगन्नाथ धल के नेतृत्व में चुआरों ने बहरागोड़ा और नरसिंहगढ़ के सभी तथा हल्दी पोखर के दो गांवों को आग के हवाले कर दिया जाता है। 1782 व 84 में मंगल सिंह ने अपने सहयोगियों के साथ मिलकर इस विद्रोह का नेतृत्व किया और अंततः क्या होता है कि इस विद्रोह को अंग्रेजों के द्वारा दबा दिया जाता है। नेक्स्ट है, बस्तर आंदोलन में किसकी प्रमुख भूमिका रहती है? तो ये रहती है गुंडाधुर की। तो आज़ादी के गुमनाम नायकों में से एक रहे हैं बस्तर के गुंडाधुर। इन्होंने 1910 में आदिवासियों की धरती को बचाने के लिए अंग्रेजों के विरुद्ध भूमकाल आंदोलन का नेतृत्व किया था और अंग्रेजों द्वारा तमाम छल बल अपनाने के बावजूद भी ये कभी पकड़े नहीं जाते हैं। और इन और इस आंदोलन की बात करें तो इसकी नींव 1891 में पड़ी, जब अंग्रेजों ने बस्तर के तत्कालीन राजा के चाचा को दीवान पद से हटा दिया जाता है। नेक्स्ट है, कोल विद्रोह कब होता है? ये होता है 1831-32 में। किसके द्वारा शुरू किया जाता है? तो इसके नेतृत्व करता होते हैं बुधो भगत। और कोल विद्रोह की बात करें तो इसकी प्रमुख विशेषता रही है कि कोल आदिवासी अकेले नहीं लड़ते थे, बल्कि इनके साथ होस, ओराव और मुंडा जैसे अन्य आदिवासी भी लड़ते थे। नेक्स्ट है, इनमें से कौन कोल विद्रोह में शामिल नहीं शामिल थे? तो ये हो जाएंगे बुधो भगत। और ये होता कब है? 1831-32 में होता है। नेक्स्ट है, किसको धान के रूप में भी जाना जाता है? तो ये हो जाएगा चावल। चावल की बात करें तो यह उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय प्रदेश का प्रमुख फसल है और चावल के लिए उच्च तापमान चाहिए होता है और अधिक ह्यूमिडिटी और वर्षा की आवश्यकता होती है। और चावल की फसल के लिए चीका युक्त जलोढ़ मृदा की आवश्यकता होती है और चावल एक खरीफ की फसल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश चावल का प्रमुख उत्पादक है? तो ये हो जाएगा चाइना। फर्स्ट पे चाइना है, सेकंड पे इंडिया है एंड थर्ड पर बांग्लादेश है। नेक्स्ट, भारत में कुल फसल उत्पादन क्षेत्र का कितना परसेंट तिलहन से आच्छादित है? तो ये हो जाएगा 22.34%। और भारत में तिलहन में प्रोडक्शन में बात करें तो इसमें टॉप पर है राजस्थान, सेकंड पर है मध्य प्रदेश एंड थर्ड पर है गुजरात। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसलों का उदाहरण है? तो ये हो जाएगा चावल। चावल क्या है? खरीफ की फसल है।
खरीफ की फसलों की बात करें तो ये दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ ही बोई जाती हैं और इनमें आता है चावल, कपास, जूट, ज्वार, बाजरा आदि। रबी की फसलों की बात करें तो ये अक्टूबर नवंबर में शरद ऋतु से प्रारंभ होकर मार्च अप्रैल में समाप्त की जाती हैं और इनमें प्रमुख है गेहूं, चना, तुरई, सरसों और जौ। निम्नलिखित में से कौन कृषि के एक प्रणाली का वर्णन करता है जहां एक बड़े क्षेत्र में एक ही फसल उगाई जाती है? तो ये हो जाएगी वृक्षारोपण कृषि। वृक्षारोपण कृषि क्या है? तो यह एक बड़े क्षेत्र में एक ही फसल उगाई जाती है और इसके लिए आधुनिक मशीनीकरण मतलब कि बीजारोपण व कटाई के लिए और निश्चित रूप से कर्मियों के लिए पूंजी की आवश्यकता भी होती है। इसके अंतर्गत आता है कपास, चाय, कॉफ़ी, केला आदि। और इसके लिए कृषि और वृक्षारोपण कृषि की बात करें तो यह विश्व में उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी फाइबर फसल है? तो ये हो जाएगी जूट। जूट क्या है? एक फाइबर फसल है। जूट को सुनहरा रेशा भी कहा जाता है और जूट की फसल ये बाढ़ के दौरान मैदान में जल निकास वाले उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है और यह एक उष्णकटिबंधीय फसल है। नेक्स्ट है लीग ऑफ नेशंस की कमजोरियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो यह आर्थिक प्रतिबंध लगाने में लीग की अक्षमता ने इसे पंगु बना दिया था, तो इसका पहला ही करेक्ट है। नेक्स्ट है यूएनओ को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये हो जाएगा 2001 में। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ की कितनी आधिकारिक भाषाएं हैं? तो ये हो जाएगा सिक्स भाषा। नेक्स्ट है राष्ट्र संघ के चार्टर मेंबर कितने राष्ट्र थे? तो ये हो जाएगा 42। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद विश्व शांति की स्थापना करने के लिए राष्ट्र संघ की स्थापना करी जाती है। पेरिस शांति सम्मेलन में राष्ट्र संघ के संविधान को तैयार करने का कार्य की विल्सन की अध्यक्षता में किया जाता है। 19 प्रतिनिधियों की एक समिति को सौंपा गया था और, और यह कार्य 19 प्रतिनिधियों की एक समिति को सौंपा गया था और 10 जनवरी 1920 को राष्ट्र संघ का संविधान लागू कर दिया जाता है। नेक्स्ट है ऊपरी सिलेसिया, ये जर्मन और पोल्स दोनों के द्वारा आबादी वाला क्षेत्र था। राष्ट्र संघ ने जर्मनी और पोलैंड के बीच अपर सिलेसिया के मुद्दे का समाधान कैसे किया था? तो ये क्या था? क्षेत्र को विभाजित करके। और राष्ट्र संघ ने अपने 20 वर्ष के कार्यकाल में जो कार्य किए थे वे ऐतिहासिक महत्व के थे। नेक्स्ट है रोलेट कानून किस वर्ष पारित किया जाता है? तो ये हो जाएगा 1919 को। तो भारत में क्रांतिकारियों के प्रभाव को समाप्त करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1917 में सिडनी रोलेट की अध्यक्षता में एक कमेटी की नियुक्ति की जाती है। यह कमेटी भारत में किस स्तर तक क्रांतिकारी आंदोलन संबंधी षड्यंत्र फैले हैं इसकी जांच करने के लिए इसके गठन किया जाता है। नेक्स्ट है जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया था? तो ये हो जाएगा हंटर कमेटी। जलियांवाला बाग हत्याकांड होता कब है? ये होता है थर्टीन ऑफ अप्रैल 1919 को। कहाँ पे? अमृतसर के जलियांवाला बाग में। और इसका गठन अक्टूबर 1919 में किया जाता है, यानी कि 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है, इसका गठन किया जाता है इसकी जांच करने के लिए अक्टूबर में। किसकी अध्यक्षता में? लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में। इसमें 8 मेंबर होते हैं जिसमें 5 अंग्रेज तथा 3 भारतीय होते हैं। और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी 5 मार्च 1920 को। और कांग्रेस ने भी इसकी जांच के लिए मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति का भी गठन किया था। नेक्स्ट है All India Trade Union Congress का गठन कब और किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो ये किया गया था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1920 को लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में।
और इसके पहले अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय और पहले महासचिव थे चमनलाल। और एटक, इसके गठन के बाद ट्रेड आंदोलन में काफ़ी तेजी आती है और आगे चलकर यही एटक ये राष्ट्रीय आंदोलन का एक घटक बन जाता है तथा कांग्रेस के कई बड़े नेता इससे संबंधित रहते हैं। नेक्स्ट है, औद्योगिक क्रांति का क्या अर्थ है? तो ये हो जाएगा उत्पादन प्रणाली में परिवर्तन। तो 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तथा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में कुछ यूरोपीय देशों के औद्योगिक उत्पादन प्रणाली में परिवर्तन आता है और औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ ब्रिटेन से होता है, मतलब कि इंग्लैंड से होता है, लेकिन यह शीघ्र ही पूरे यूरोप में फैल जाता है और विकसित प्रौद्योगिकी का प्रयोग इस औद्योगिक क्रांति का प्रमुख आधार रहा है। नेक्स्ट है, चार्ल्स डिकेंस द्वारा रचित उपन्यास डाम्बी एंड सन कब प्रकाशित हुआ था? तो ये हुआ था 1848 में। और यह उपन्यास एक शिपिंग और यह उपन्यास एक शिपिंग फर्म के मालिक के भाग्य का वर्णन करता है जो अपने नक्शे कदम पर अपने चलने वाले बेटे की कमी से निराश थे। नेक्स्ट है, पटना का पुराना नाम क्या था? तो ये हो जाएगा पाटलिपुत्र, कुसुमपुर तथा अजीमाबाद। इसमें हो जाएंगे all of the above. Next है, भारत में पहली बार कब और कहाँ पर धुआं निरोधक कानून पारित किया गया था? तो ये किया गया था 1863 में कोलकाता में। और यह धुआं निरोधक कानून पारित करने वाला विश्व का पहला शहर बना था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की समाप्ति के बाद किसके द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया जाता है? तो ये किया जाता है अमेरिका के द्वारा। नेक्स्ट है, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये हो जाएगा काठमांडू, जो कि नेपाल की कैपिटल है। सार्क की बात करें तो यह दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ है। इसकी स्थापना होती है कब? 8 दिसंबर 1985 को। और संघ का जो सचिवालय है, मतलब कि हेडक्वार्टर, ये 17 जनवरी 1987 को काठमांडू नेपाल में स्थापित किया जाता है। इसमें इसके मेंबर कितने हैं सार्क में? 8 मेंबर हैं। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। सार्क का उद्देश्य क्या था कि दक्षिण एशिया के लोगों के कल्याण को बढ़ावा देना और इसकी स्थापना के समय इसमें 7 मेंबर होते हैं, लेकिन अफगानिस्तान इसका 8वां मेंबर बनता है कब? 2007 में। नेक्स्ट है, मुद्रण की तकनीकी सबसे पहले कौन से 3 देशों में आई थी? तो आई थी चाइना, जापान एंड कोरिया में। और भारत में मुद्रण तकनीकी को पुर्तगालियों के द्वारा लाया जाता है। मुद्रण तकनीकी ने लोगों को धीरे धीरे जागरूक बनाया और इसी ने भारत में पढ़े लिखे मध्य वर्ग को जन्म दिया, जिससे कि राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नेक्स्ट है, भारत का कुल क्षेत्रफल कितने लाख वर्ग किलोमीटर है? तो ये हो जाएगा 32.8। और भारत का जो क्षेत्रफल है यह विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना 2.4% है। और भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का 7th सबसे बड़ा देश है। अगर यदि बात करें जनसंख्या की तो ये हो जाएगा पहला। मैकमोहन रेखा भारत को किस देश से अलग करती है? तो ये करती है चाइना से। और रेडक्लिफ रेखा ये भारत और पाकिस्तान के बीच में है। यदि बात करें डूरंड की तो ये हो जाएगा भारत और अफगानिस्तान के बीच में। नेक्स्ट है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? तो ये हो जाएगा नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी की बात करें तो ये अमरकंटक पर्वत से निकलती है और नर्मदा नदी यह दक्षिण में सतपुड़ा और उत्तर में विंध्याचल के मध्य यह भ्रंश घाटी से होकर बहती है।
निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम अमरकंटक से नहीं होता? तो इसमें हो जाएगा तापी नदी, क्योंकि यह एमपी के बैतूल जिले में मुल्ताई पर्वत से निकलती है। बाकी नर्मदा, सोन एंड जोहिला नदी ये तीनों ही अमरकंटक से निकलती हैं। नेक्स्ट है, सबसे पहले मानसून शब्द का प्रयोग देश के नाविकों के द्वारा किया गया था। कौन से देश? तो ये किया गया था अरब के देश के नाविकों के द्वारा। और मानसून का जो प्रभाव है ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री दक्षिण के बीच रहता है। नेक्स्ट है, इनमें से किस राज्य में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं पश्चिम बंगाल में। तो मैंग्रोव वन तटवर्ती क्षेत्रों में जहाँ पे ज्वार भाटा आते हैं, यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। ये गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में यह वनस्पति पाई जाती है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा वृक्ष पर्वतीय वन में पाया जाता है? तो हो जाएगा चेस्टनट। नेक्स्ट है, डाचीगम कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। ये है क्या? तो यह एक राष्ट्रीय उद्यान है और डाचीगम को 1981 में राष्ट्रीय उद्यान मतलब कि नेशनल पार्क घोषित किया गया था। इसमें पाया जाता है कश्मीरी स्टैग मतलब कि हंगुल। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा जनघनत्व है? तो ये है बिहार में। तो सबसे ज़्यादा जनघनत्व तो 1006 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर कहाँ पे है? बिहार में। और सी एस चार राज्यों की बात करें तो इसमें आएगा बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, यूपी, हरियाणा। और भारत की जनघनत्व की बात करें तो भारत का जनघनत्व है 382। नेक्स्ट है, किस वर्ष को जनसांख्यिकी विभाजक वर्ष के रूप में माना जाता है? तो ये हो जाएगा 1921 को। तो 1911 से लेकर 21 के दशक में जनसंख्या में ह्रास होती है कितना? 0.31% की। इसका कारण क्या होता है कि अकाल और महामारी, इसी के चलते क्या होती है? मृत्यु दर अधिक हो जाती है। नेक्स्ट है, ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं? तो ये हो जाएगा जमुना नदी। तो जो ब्रह्मपुत्र नदी है तिब्बत की मानसरोवर झील के पूर्व से निकलती है। तिब्बत में इसे सांगपो के नाम से जानते हैं। और इसकी ट्रिब्यूटरी में बात करते हैं तो इसमें आएगा दिहांग, दिबांग, लोहित, कैनुला आदि प्रमुख। सुबनसिरी, धनसिरी ये सभी भी ब्रह्मपुत्र की प्रमुख ट्रिब्यूटरी हैं। नेक्स्ट है, भूटान के क्षेत्रफल का कितना परसेंट वनाच्छादित है? तो ये हो जाएगा 70%। तो भूटान को लैंड ऑफ थंडर बोल्ट भी कहते हैं। भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू। यहाँ पे टोंस, संकोश, वांगचू, कुलोंग तथा निक्की ये सभी यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। नेक्स्ट है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो ये हो जाएगा 8848 मीटर। और माउंट एवरेस्ट और माउंट एवरेस्ट की बात करें तो इसका विस्तार नेपाल में है और माउंट एवरेस्ट यह बृहद हिमालय मतलब कि ग्रेटर हिमालय में स्थित है। नेक्स्ट है, भूटान की अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है? तो ये है पर्यटन पर्यटन पर आधारित है। नेक्स्ट है, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू कितने किलोमीटर होगा इसमें? तो इसमें हो जाएगा 1 रेशियो 1 लाख। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर नदी, पहाड़, समुद्र को प्रदर्शित करने वाले मानचित्र क्या कहलाते हैं? तो इन्हें हम फिजिकल मतलब कि भौतिक मानचित्र कहते हैं। नेक्स्ट है, विकास की स्थिति के आधार पर संसाधनों को कितने रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो ये, तो ये किया जा सकता है संभावित, विकसित, स्टॉक तथा रिजर्व, मतलब ऑल ऑफ the above, इन सभी के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है।
तो समाप्यता के आधार पर संसाधनों को नवीकरणीय संसाधन तथा अनवीकरणीय संसाधन इनमें वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट है, झारखंड, छत्तीसगढ़ और एमपी राज्य खनिजों और किसमें जमा में समृद्ध है? तो ये कोयला में समृद्ध है। तो भारत के कोयला निक्षेप का 80 परसेंट भाग बिटुमिनस प्रकार का तथा गैर कोककारी श्रेणी का है। नेक्स्ट है, शुद्ध बोए गए क्षेत्र का पैटर्न एक राज्य से दूसरे राज्य में बहुत भिन्न होता है या किस राज्य में कुल क्षेत्रफल का 80 परसेंट से अधिक है? तो हो जाएगा पंजाब। नेक्स्ट है S S Q three one eight one निम्नलिखित में से कौन भारत में वाणिज्यिक फसल है? तो ये हो जाएगी, तो ये हो जाएगी सरसों, तंबाकू तथा जूट, ये सभी। नेक्स्ट है, दुनिया के पानी की कुल मात्रा का 96.5 परसेंट किसके रूप में मौजूद है तथा केवल 2.5 परसेंट किसके रूप में मौजूद है? तो 96.5 परसेंट महासागर के तथा 2.5 परसेंट पीने योग्य मतलब कि मीठे पानी के रूप में मौजूद है। और इसका 70 परसेंट जो भाग है ये बर्फ की चादरों तथा हिमालयों के रूप में पाया जाता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की सतह का कितना हिस्सा पानी से ढका हुआ है? तो ये हो जाएगा थ्री फोर्थ हिस्सा। नेक्स्ट है, पानी की कमी क्या है? तो हो जाएगा पानी की कमी एक क्षेत्र के भीतर पानी के उपयोग की मांगों को पूरा करने के लिए पर्याप्त उपलब्ध ताजे पानी के संसाधनों की कमी ही पानी की कमी कहलाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तेल का सबसे पुराना उत्पादक है? तो ये हो जाएगा असम। तो असम में डिगबोई, नहरकटिया और मोरन हुगरीज ये सभी प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र हैं और भारत में अधिकांश पेट्रोलियम की उपस्थिति टर्शरी युग के चट्टानों में पाई जाती है। नेक्स्ट है, बालाघाट इन खानों में निम्नलिखित में से किस खनिज का खनन किया जाता है? तो ये किया जाता है मैंगनीज का। तो मैंगनीज निक्षेप की बात करें तो मैंगनीज निक्षेप लगभग सभी भूगर्भिक चट्टानों में पाया जाता है और यह मुख्य रूप से धारवाड़ क्रम से संबंधित है। मध्य प्रदेश में मैंगनीज की पट्टी कहाँ पे? बालाघाट, छिंदवाड़ा, निमाड़, मंडला तथा झाबुआ में स्थित है। तो बालाघाट, छिंदवाड़ा बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? तो ये हो जाएगा गंगेटिक डॉल्फिन। और यह आईयूसीएन की रेड लिस्ट में संकटग्रस्त श्रेणी में है और स्थानीय भाषा में इसे सोस कहा जाता है। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन रहे हैं? तो ये हो जाएंगे सुंदरलाल बहुगुणा। तो यह आंदोलन 1973 में उत्तराखंड के चमोली जिले में शुरू होता है और ये लोग वृक्ष को काटने से बचाने के लिए पेड़ों के चारों तरफ मानवीय घेरा बना लेते थे। 1973 में और क्या होता है? तो 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लाया जाता है। नेक्स्ट है, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो हो जाएगा असम। तो देख सकते हैं एक क्वेश्चन एक ही पेपर में दो से तीन बार रिपीट हुआ ही है। तो असम में डिगबोई, नहार नहारकटिया, हगरीजन, मोराज ये सभी प्रमुख तेल क्षेत्र हैं। और गुजरात के प्रमुख तेल क्षेत्र की बात करें तो इसमें आएगा अंकलेश्वर, कालोज, मेहसाना तथा लुनज। नेक्स्ट है, सिंगरौली किस राज्य का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है? तो ये हो जाएगा एमपी का है।
तो सिंगरौली ये एमपी का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण गोंडवाना क्षेत्र दामोदर घाटी में स्थित है और भारत में कोयला निक्षेपों का लगभग 80 परसेंट भाग बिटुमिनस प्रकार का एक गैर कोककारी श्रेणी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? तो इसमें सूती वस्त्र, चीनी तथा जूट ये सभी कृषि पर आधारित हैं, लेकिन सीमेंट उद्योग ये कृषि पर आधारित नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन उपभोक्ता उद्योग है? तो ये हो जाएगा चीनी उद्योग। अन्य उपभोक्ता उद्योगों में बात करें तो इसके अंतर्गत आता है दंत मंजन, कागल, पंखे तथा सिलाई मशीन। नेक्स्ट है, भारत का सर्वाधिक विदेशी व्यापार किस मार्ग के द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है समुद्री मार्ग के द्वारा। भारत की seven five one six point six kilometre समुद्री तट रेखा के साथ 12 प्रमुख तथा 200 मध्यम और छोटे पत्तन है, मतलब कि पोर्ट हैं, और ये पोर्ट देश का 95 परसेंट विदेशी व्यापार संचालित करते हैं। नेक्स्ट है, भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो ये किया गया है 9 क्षेत्रों में। और भारत का जो डाक संचार तंत्र है ये विश्व का बृहत्तम है और यह पार्सल, निजी पत्र व्यवहार तथा तार आदि को संचालित करता है। लेकिन इसमें आयोग के द्वारा कितना माना गया है? 5 माना गया है। नेक्स्ट है, पूर्वी मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये हो जाएगा हाजीपुर में। और गोरखपुर में नॉर्थ ईस्टर्न, और गोरखपुर की बात करें तो गोरखपुर में है नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे जोन का हेडक्वार्टर तथा भुवनेश्वर में है ईस्ट कोस्ट रेलवे जोन का हेडक्वार्टर तथा कोलकाता में है पूर्वी रेलवे जोन का हेडक्वार्टर। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे अधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो ये हो जाएगी मासिनराम। कहाँ पे है? मेघालय में। तो मासिनराम मेघालय राज्य में खासी पहाड़ी के दक्षिण श्रृंखला में स्थित है। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो ये हो जाएगी कोसी नदी। कोसी एक पूर्ववर्ती नदी है, इसका स्रोत तिब्बत में माउंट एवरेस्ट के उत्तर में है। यहाँ इसकी मुख्य धारा अरुण के नाम से निकलती है, अरुणा के। और यदि बात करें पश्चिम बंगाल की तो पश्चिम बंगाल का शोक कौन कहलाती है? ये हो जाएगी दामोदर नदी। नेक्स्ट है, काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो ये हो जाएगी रेगुर मृदा। काली मृदा जो होती है ये कपास की खेती के लिए उचित मानी जाती है और काली कपास मृदा के नाम से भी इसे जाना जाता है। और इस प्रकार की जो मृदा है ये दक्कन प्लेटू के क्षेत्रों में उत्तर पश्चिमी भागों में पाई जाती है। नेक्स्ट है, बिहार में सर्वप्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये की गई थी पटना में। बुनियाद रखी जाती है नवंबर 1984 में, तब इसका नाम क्या होता है? पटना म्यूनिसिपैलिटी। 1984 में ही क्या होता है? ये होता है भोपाल गैस त्रासदी, जो कि मेथिल आइसोसाइनेट के रिसाव से होता है। बिहार राज्य जल विद्युत निगम की स्थापना कब होती है? ये होती है 1982 में। जारू जेलेंस्की किस देश के प्रमुख राष्ट्रपति रहे हैं? तो ये रहे हैं पोलैंड के राष्ट्रपति। पोलैंड की बात करें तो यह एक सैन्य अधिकारी, राजनेता तथा तानाशाह थे, जिसने पोलिश जनवादी गणराज्य पर 1981 से लेकर 1989 तक पोलैंड के शासक के रूप में कार्य किया था। और यह पोलिश जनवादी गणराज्य का 91 से लेकर 1981 से लेकर 1985 तक प्रधानमंत्री रहते हैं और 1985 से लेकर 89 तक ये पोलैंड के राष्ट्रपति भी रहते हैं। नेक्स्ट है, गौरवपूर्ण क्रांति किस देश में होती है? तो ये होती है इंग्लैंड में।
अगेन ये रिपीटेड क्वेश्चन है, लोकतंत्र की सर्वमान्य भाषा दिया गया था तो ये दिया गया था अब्राहम लिंकन के द्वारा। तो लोकतंत्र की सर्वमान्य परिभाषा पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने दिया था और अब्राहम लिंकन के अनुसार लोकतंत्र लोगों का, लोगों के लिए और लोगों के द्वारा किया गया शासन है। नेक्स्ट है, कम्युनिस्ट शासन व्यवस्था किस देश में स्थित है? तो ये है चाइना में। चाइना ने 1949 में स्वतंत्रता प्राप्त करी थी और 1949 में माओ त्से तुंग के नेतृत्व में यहाँ पे कम्युनिस्ट शासन की स्थापना होती है। चीन के पहले सोवियत रूस में 1919 में ही कम्युनिस्ट शासन की व्यवस्था थी, जो कि विश्व की पहली कम्युनिस्ट शासन व्यवस्था थी। कहाँ पे? रूस में। भारत में, भारत के संविधान में रूस से लिया गया है मौलिक कर्तव्य। भारत में एकल संक्रमणीय मत पद्धति से चुनाव किसका होता है? तो ये होता है भारत के राष्ट्रपति का। नेक्स्ट है, अपने सभी नागरिकों को समान मताधिकार प्रदान करने वाला पहला देश कौन रहा है? तो ये रहा है न्यूजीलैंड। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं अमेरिका से। रसिया से क्या लिया गया है? यहाँ से लिया गया है मौलिक कर्तव्य। साउथ अफ्रीका से लिया गया है संविधान संशोधन। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार लिए गए हैं अमेरिका से, लेकिन इसका विचार अमेरिका से लिया गया है, लेकिन मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार की जो भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो भारतीय संविधान में भाग तीन में आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर थर्टी फाइव तक मूल अधिकार हैं और भाग तीन को ही भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। और मूल रूप से संविधान में सात सात मूल अधिकार हैं। समता का अधिकार आर्टिकल फोर्टीन टू एटीन, स्वतंत्रता का अधिकार नाइनटीन टू ट्वेंटी टू, शोषण के विरुद्ध अधिकार है ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी फोर तक, और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है ट्वेंटी फाइव से लेकर ट्वेंटी एट तक, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार प्रदान किए गए हैं आर्टिकल ट्वेंटी नाइन और थर्टी के अंतर्गत, तथा संपत्ति का अधिकार ये है थर्टी वन में, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये है थर्टी टू में। लेकिन यदि बात करें संपत्ति का अधिकार की तो यह था पहले मूल कर्तव्य, लेकिन forty fourth constitution amendment act nineteen seventy eight के द्वारा इसे मूल अधिकार की सूची से हटाकर इसे एक विधि अधिकार दिया गया है और भाग बारह में आर्टिकल थ्री हंड्रेड का के तहत इसे कानूनी अधिकार दिया गया है। तो प्रेजेंट में कितने छः मूल कर छः मूल अधिकार हैं। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो ये होता है उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति जब राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तो वह राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं करता है, और राज्यसभा के सभापति को तभी पद से हटाया जा सकता है जब इसे उपराष्ट्रपति के पद से हटा दिया जाए। किसी सदस्य के बाद होने वाले चुनाव को क्या कहते हैं? तो इसे उपचुनाव कहते हैं। तो उपचुनाव तब आयोजित होते हैं जब विधायिका में कोई सीट निलंबन, इस्तीफे, अयोग्यता या मौजूदा सदस्य के निष्कासन जैसे कारणों से खाली होती है। मतदान करने की कम से कम उम्र क्या होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए एटीन वर्ष। लेकिन 1988 से पहले मतदान की आयु थी 21 वर्ष, लेकिन sixty first constitution amendment act के द्वारा लोकसभा के साथ साथ विधानसभा के चुनाव में भी वोट डालने के लिए 21 से घटाकर इसे 18 कर दिया गया है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक लोकप्रिय चुनाव आयुक्त कौन रहे? तो ये हैं टी एन शेषन। और ये भारत के दसवें मुख्य चुनाव आयुक्त रहे हैं। कब से कब तक? 12 दिसंबर 1990 से लेकर 11 दिसंबर 1996 तक।
और मतदाता पहचान पत्र की शुरुआत भी इन्होंने की थी। साथ ही वर्ष 1996 में इन्हें रमन मैग्सेसे अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है, बंगाल, बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया था? तो 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में सम्राट ने बिहार और उड़ीसा को मिलाकर एक नया प्रांत बिहार बनाने का आदेश दिया था। तभी बंगाल को अलग प्रांत घोषित किया गया था। कब? 1911 में। लेकिन फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1912 को बिहार प्रांत का उद्घाटन किया जाता है और 1936 में उड़ीसा को बिहार से अलग किया गया था, ना कि बिहार को बंगाल से। भारत में आपातकाल सर्वप्रथम कब लागू हुआ था? ये हुआ था 1962 में। तो भारत चीन के युद्ध के दौरान 26 अक्टूबर 1962 को भारत में पहला राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया जाता है और यह दोनों देशों के बीच विवादित सीमा को लेकर संघर्ष होता है। अमेरिका में राज्यसभा को क्या कहा जाता है? तो इसे सीनेट कहते हैं। तो अमेरिका में व्यवस्थापिका का को कांग्रेस कहा जाता है। इसके दो सदन होते हैं, प्रतिनिधि सभा जो कि लोकसभा कहलाती है, सीनेट जिसे राज्यसभा कहते हैं। तो सीनेट जो होता है ये कांग्रेस का उच्च या अद्वितीय सदन होता है और सीनेट में प्रत्येक राज्य से दो प्रतिनिधि मतलब कि सीनेटर चुने जाते हैं, चाहे उस राज्य की आबादी कितनी भी हो, मतलब चुने दो ही जाएंगे। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन समानता के अधिकार में शामिल नहीं है? इसमें कानून के समक्ष समानता, अस्पृश्यता का अंत, आर्टिकल 17, रोजगार के अवसर की समानता, ये तीनों है, लेकिन आर्थिक बराबरी ये समानता के अधिकार में शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, प्राथमिक शिक्षा के मौलिक अधिकार को संविधान में कब शामिल किया गया था? तो ये किया गया था 2002 में। तो eighty six constitution amendment act 2002 के द्वारा प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार बनाया जाता है और एक नया आर्टिकल 21 ए जोड़ा जाता है और इसमें कहा गया कि राज्यों को 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क प्रारंभिक शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। निम्नलिखित में से भारत के लिए कौन सा कथन सही है? यह धार्मिक स्वतंत्रता का अभाव है, गलत। यहाँ धर्म की प्रधानता, ये भी गलत। यहाँ पे धर्मनिरपेक्ष का सिद्धांत है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। और धर्मनिरपेक्ष शब्द को संविधान के प्रस्तावना में forty second constitution amendment act 1976 के द्वारा जोड़ा जाता है। नेक्स्ट है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तब हमारा अभिप्राय क्या होता है? लैंगिक विभाजन का मतलब है कि समाज में स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन लोकतंत्र को मजबूती प्रदान नहीं करता? जिसमें हो जाएगा विविधताओं में सामंजस्य का अभाव और संघर्ष, ये दोनों ही डेमोक्रेसी को मजबूती नहीं प्रदान करते। नेक्स्ट है, राज्यसभा का सभापति, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो ये देता है उपराष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? 5 वर्ष का, और यह पुनः निर्वाचन के लिए पात्र भी होता है। और प्रेजेंट में राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू, जो कि 15वीं राष्ट्रपति हैं। भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था है? तो ये भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राजनीतिक दल का नहीं है? तो इसमें निर्वाचन में भाग लेना भी है, जनमत का निर्माण करना भी है, सरकार की आलोचना करना भी है, लेकिन सामाजिक आर्थिक आंदोलनों को भड़काना यही नहीं है। नेक्स्ट, भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत क्या है? तो हो जाएगा आधुनिकता। नेक्स्ट है, लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है? तो इसमें हो जाएगा विकास सबसे अधिक सहायक है। नेक्स्ट है, किस आधार पर लोकतंत्र को सर्वोत्तम शासन कहते हैं? तो ये हो जाएगा जनमत के आधार पर।
भारतीय लोकतंत्र की कमजोरियों को दूर करने का सर्वश्रेष्ठ उपाय क्या है? तो हो जाएगा सुधारात्मक कानूनों का निर्माण करना। लोकतंत्र की कमजोरियों की बात करें तो इसके अंतर्गत आता है चुनावी प्रक्रिया को भ्रष्ट करना, रिश्वत लेना और देना। भ्रष्टाचार लोकतंत्र की सबसे बड़ी कमजोरी है और प्रतिनिधि बनाने के लिए चुनाव के दौरान धन व बाहुबल का प्रयोग करना भी। भारत में निष्पक्ष निर्वाचन की प्रक्रिया के संचालन का दायित्व किस पर है? तो ये है निर्वाचन आयोग पर। निर्वाचन आयोग ये है आर्टिकल 324 में। तो भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को होती है। भारत के संविधान में भाग 15 में आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक चुनाव आयोग मतलब कि निर्वाचन आयोग की व्यवस्था है और इसका कार्यकाल होता है छः या पैंसठ वर्ष, दोनों में से जो भी पहले हो। और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ये है राजीव कुमार।